इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर चांद नहीं होगा तो हमारी प्रितिव पर क्या-क्या इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं अगर चांद नहीं होता तो दिन 24 गंटे ना होकर शिर्फ 6-12 गंटे की बीच में होते एक साल में 365 दिन ना होकर 1400 दिन होते चांद ना होने पर समुद्र में जुआर भाटा भी नहीं आता क्योंकि चांद के गृत्वा करशर से ही रात में जुआर भाटा आता है रात में हलका प्रकास चांद के कारण होता है लेकिन जब चांद गायब हो जाएगा तो हमारी पृत्वी पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाएगा अगर चांद नहीं रहेगा तो कभी भी सूरिग रहर और चंद रहर नहीं लगेगा क्योंकि सूरज को ढखने के लिए चांद रहेगा ही नहीं हमारा जो अर्थ है वा 23.5 एक्स स्वाइप पर जूका है अगर चांद नहीं होगा तो या कोई भी नहीं जानता कि हमारी पृत्वी कितनी एक्स स्वाइप पर जूकी रहेगी और इस जुकाओं के कारण पृत्वी का मौसम कैसा रहेगा वेग्यानिकों का कहना है कि अगर चांद नहीं होता तो प्रित्वीव पर कभी भी मानो जाती पैदा ही नहीं हुए होते क्योंकि समुद्रों के बीच ज्वार भाटा ही नहीं आता और जब ज्वार भाटा ही नहीं आता तो जमीन और समुद्री जल के बीच निट्रिन्स के आदान प्रदान का प्रोसेस लो हो जाता और मानो जाती होता भी या नहीं ये कहना बहुत ही मुश्किल है